दोस्तों नमस्कार, आज है 19 जुलाई सन 2024 शुक्रवार। दोस्तों आज के एपिसोड में हम कैस्टर सीड ऑयल के ऊपर चर्चा करेंगे। साथ साथ कैस्टर यानी अरंडी की बाजार के अंदर क्या भाव चल रहे हैं, सारी जानकारियां आपको रूबरू कराएंगे का प्रयास करेंगे। दोस्तों ऑयल सीड्स में चाहे सरसों, सोयाबीन, सूरजमुखी, पाम तेल, कैस्टर सीड, शीशम, इन सभी पर अपडेट और विश्लेषण देने वाला देश का पहला चैनल है। दोस्तों हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। दोस्तों एक और शुभ समाचार, हमारा साप्ताहिक अखबार देश विदेश में काफ़ी प्रचलित और काफ़ी लोकप्रिय हो रहा है। देश के कोने कोने से हमें इंक्वायरियाँ प्राप्त हो रही हैं, सब्सक्रिप्शन प्राप्त हो रहा है। आप भी चाहते हैं कि आपको एक संपूर्ण कमोडिटी बाजार का अखबार मिले तो आप आज ही संपर्क कर सकते हैं। कीमत 3000 रुपये वार्षिक है। इसके साथ साथ आपको हर दिन व्हाट्सएप के ऊपर मंडियों के ऑयल सीड, पल्सेस, ग्रेन, मसाला, इन सब के ताज़ा मंडियों के भाव भी निःशुल्क मिलेंगे। आज ही संपर्क करें। जानिए विशेष रिपोर्ट अरंडी पर। दोस्तों कैस्टर सीड के 18 जुलाई के जो भाव मंडियों के हमें मिले हैं, पाटन 11,775 से 1200 रुपये प्रति 20 केजी यानी प्रति मन, विसनगर 1180 से 1195, सिद्धपुर 1180 से 1204, मेहसाना 1175 से 1192 रुपये प्रति 20 किलोग्राम, मानसा 1190 से 1199, हरीज 1180 से 1206 और पालनपुर 1180 से 1198 के भाव हैं। भीलड़ी के अंदर 1170 से 1180 है, नेनावा 1180 से 1202, जूनागढ़ से भाव प्राप्त नहीं हुए हैं, कड़ी से 1225, जागना 1226, अडानी 1215, कांडला एग्रो 1217, ओसवाल 1215 और डीवेल 1225 रुपये प्रति 20 किलोग्राम के भाव मिले हैं। दोस्तों जानिए कैस्टर सीड के ऊपर आगे की रिपोर्ट। दोस्तों साल 2023-24 में अरंडी का उत्पादन लगभग 20.50 लाख टन के आसपास होने की संभावना की बात की गई है, जबकि साल 2022-23 में इसका उत्पादन मात्र 18.81 लाख टन के आसपास हुआ था, जो इस साल बढ़कर 20.50 लाख टन हो गया है। उत्पादन अधिक होने और मांग कमजोर होने से पिछले में कुछ समय अरंडी की कीमतों में भारी गिरावट थी, लेकिन इसके बाद घरेलू मांग और निर्यातों की पूछ परख से अरंडी में तेजी को बल मिला। जहां तक एक्सपोर्ट की बात करें तो सॉल्वेंट एक्सट्रैक्ट एसोसिएशन के जो आंकड़े हैं उसके मुताबिक जनवरी से अप्रैल साल 2024 की अवधि में 2,35,103 टन अरंडी तेल का निर्यात हुआ और पूरे साल के दौरान 6,29,618 टन का निर्यात हुआ है। गौरतलब है कि धीरे धीरे सप्लाई कमजोर और ग्राहकी निकलने से अरंडी तेल में के भाव 1000 रुपये प्रति क्विंटल बढ़ने के समाचार मिल रहे हैं और इसमें आगे भविष्य में कोई बड़ी मंदी की संभावना कम नजर आ रही है, क्योंकि उत्पादन अधिक होने की वजह से अरंडी और अरंडी तेल में भीषण कमजोरी देखी गई थी, लेकिन उसके बाद रिकवरी देखी जा रही है। गौरतलब है कि अरंडी में तेजी के रुख के कारण मिलों की बिकवाली घटने और औद्योगिक डिमांड और निर्यातकों की डिमांड बढ़ने से एक माह के दौरान ही अरंडी तेल के भाव में 1000 रुपये बढ़कर 12,900 से 13,000 रुपये प्रति क्विंटल के भाव होने के समाचार मिल रहे हैं। गौरतलब है कि अहमदाबाद मंडी में इसके भाव 1000 रुपये बढ़कर 12,500 से 12,600 रुपये प्रति क्विंटल के समाचार मिल रहे हैं। साथ साथ लिवाली बढ़ने से NCDEX के में अरंडी वायदे में भी अगस्त डिलीवरी में भी तेजी का रुख देखा जा रहा है। अरंडी का उत्पादन देश के मुख्य रूप से राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश और बिहार में सबसे अधिक होता है और अरंडी उत्पादन में देश में गुजरात का प्रमुख स्थान माना जाता है और इसलिए हमने आपको शो के प्रथम हिस्से में गुजरात के विभिन्न हिस्सों में प्रति मन अरंडी के ताज़ा भावों से आपको रूबरू करा है। दोस्तों, आने वाले समय में अरंडी, मूंगफली, शीशम यानी तिल के अतिरिक्त सोयाबीन, सरसों, पाम तेल, इसमें क्या संभावनाएं बन सकती हैं उसकी विशेष रिसर्च रिपोर्ट के ऊपर संपर्क करें। दोस्तों, तेजी आने के बाद तेजी के प्रमुख कारण गिनाना, मंदी आने के बाद मंदी के प्रमुख कारण गिनाना, इससे कभी किसी व्यापारी को फायदा नहीं हुआ है। याद कीजिए, सरसों के अंदर और सरसों पाम तेल पे हमारा फरवरी 2024 का अग्रिम आकलन जो कि विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में भी पब्लिश हुआ था और एक तरफा तेजी देखी गई। साथ साथ अक्टूबर 2023 में नवंबर में अग्रिम तेजी का अग्रिम अनुमान अक्षर सत्य साबित हुआ और उसके बाद गिरावट का भी अनुमान सही साबित हुआ। पिछले लगभग एक महीने पहले ही हमने जुलाई महीने के अंदर जो अपडेट दिए थे वो भी अक्षर सत्य साबित होते देखे गए हैं। दोस्तों, भाव अपडेट्स ये सब न्यूज़पेपर हैं, इसमें कोई दोहराई नहीं है। विश्लेषण चाहते हैं, अग्रिम विश्लेषण चाहते हैं तो आप हमारी विशेष रिसर्च रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं, जो कि सहयोग राशि अदा करने पर आपको मिल सकती है। आज ही संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.